नमस्कार, जीएस गैलेक्सी में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए, मध्यकालीन भारत की श्रृंखला हम लोग कर रहे हैं, उसमें मुगल वंश तक हमारा पड़ाव आ चुका है और मुगल वंश में बाबर हम लोगों ने किया। बाबर के बाद अब अगले जो चरित्र आ रहे हैं वो हुमायूं हैं। अगले चरित्र जो हम लोग करेंगे उनका नाम हुमायूं है। बाबर के बारे में मैंने कहा था कि वो केवल भारत पे चार साल तक अपना शासन कर पाते हैं। उसके बाद दिसंबर 1530 का समय रहता है, हुमायूं जो है उनके उत्तराधिकारी के रूप में आते हैं। बाबर की मृत्यु आगरा में हुई थी, लेकिन उनका जो मकबरा बनवाया गया वो काबुल में जाकर बनवाया गया। तो चलिए हुमायूं के टाइम पीरियड को हम लोग दो पार्ट में देखा जाएगा। दो पार्ट में इनका समय काल होगा। पहला जो है वह सिंस 1513 32, प्रथम चरण 1530 से 1540 तक होगा। इसके बाद इनका शेरशाह से युद्ध होता है। शेरशाह सूरी से पराजित हो जाते हैं। दिल्ली का सिंहासन आ, कह सकते हैं इनके आ, इनके हाथों से महरूम हो जाता है। फिर पंद्रह सालों के बाद ये द्वितीय चरण इनका शुरू होगा और द्वितीय चरण में ज़्यादा समय तक ये जीवित नहीं रह पाएँगे। केवल सात महीने के आसपास में ये जीवित रहते हैं और 1556 में इनकी मृत्यु हो जाती है। तो चलिए बच्चों, प्रथम चरण में हम लोग देखते हैं कि हुमायूं जब सिंहासन पाते हैं तो पहले तो हुमायूं के साथ जो आप कह सकते हैं कि कुछ अच्छाइयाँ भी थी, कुछ बुराइयाँ भी थी, कुछ पॉजिटिव्स थे तो कुछ उनकी अपनी वीकनेस मतलब कमजोरियाँ भी थी। तो पॉजिटिव्स पे हम लोग बात करते हैं कि अगर देखा जाए तो ये दिल के बहुत बड़े थे। उदार, एक फिलेंथ्रोपिस्ट वर्ड यूज किया जाता है कि उदार हृदय के स्वामी थे। और कमजोरी क्या थी कि इनकी यही उदारता इनके लिए सबसे बड़ी कठिनाई बन जाती है। पहले ऐसे शासक रहते हैं जिन्होंने अपने साम्राज्य को अपने भाइयों के बीच में बांट दिया। यूजुअली भाइयों को कहीं का वो दिया जाता था, सूबेदारी दी जाती थी, लेकिन इन्होंने अपने भाइयों को आ, अपने साम्राज्य को बांटा। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि इनके भाई कौन-कौन से थे और किसको कहाँ-कहाँ की जा, जागीर या कहाँ-कहाँ का क्षेत्र मिलता है। तो इनके चार भाई हैं, कामरान हैं, कामरान हैं, अस्करी हैं, हिंदाल हैं हिंदाल हैं। ये सगे भाई हैं, हुमायूं चार सगे भाई रहते हैं। एक इनके कजिन ब्रदर रहते हैं, नाम रहता है सुलेमान, नाम रहता है सुलेमान। तो चलिए जो है कामरान को अगर कहा जाए कि कौन सा क्षेत्र मिलता है तो कामरान को बहुत आसान सा ट्रिक है, कामरान को काबुल और कांधार मिलता है। कामरान को काबुल और कांधार का एरिया मिलता है। अब क से देखिए कामरान है, क से काबुल है, क से कांधार है। अस्करी को अगर हम लोग कहा जाए कि अस्करी को कौन सा एरिया मिलेगा तो अस्करी को संभल की जागीर मिलती है। संभल का क्षेत्र जो है इनको मिलता है। अब इसमें रिवर्स आप कर दीजिए, स लास्ट में आता है तो स और अ का कॉम्बिनेशन है, अ शुरू में आता है, स लास्ट में आता है। तो अस्करी को संभल मिलेगा। हिंदाल, अब ये ह है तो ह को भी रिवर्स कर दीजिए, हिंदाल को अलवर मिलेगा, हिंदाल को अलवर मिलेगा। अलवर कहाँ का क्षेत्र है? अलवर आपको पता है ये राजस्थान का क्षेत्र आता है। इनके जो कजिन ब्रदर रहते हैं सुलेमान, उनको कहाँ का एरिया मिलेगा? उनको बदख्शां दिया जाएगा, बदख्शां का एरिया दिया जाएगा। ठीक है, तो चलिए ये इनकी कह सकते हैं कि सबसे बड़ी एक राजनीतिक रूप से या कूटनीतिक रूप से सबसे बड़ी कमजोरी रहती है। इनको लगता है भाइयों को क्षेत्र दे देने पे भाई जो है आराम से मिलजुल करके रहेंगे, लेकिन ये भाई और ज़्यादा लालची हो जाते हैं और वो हुमायूं के ही खून के प्यासे हो जाते हैं। हुमायूं जब अपने एडवर्स कंडीशन में आते हैं, दुर्दिन में आते हैं, तब उनको लगता है कि भाइयों से सहयोग मिलेगा, लेकिन वहां भी उनको सहयोग नहीं मिलता है। तो चलिए हुमायूं जो है शहंशाह हिंदुस्तान बन चुके हैं और समय वो है 1530 ईस्वी, दिसंबर 1530 ईस्वी। अब इसके बाद ये अपना आ, कह सकते हैं कि सैनिक अभियान, कूटनीतिक अभियान शुरू करेंगे। और सबसे पहले ये क्या करेंगे, 1532 का वर्ष रहेगा 1532, और ये किसका घेरा करेंगे, चुनार का घेरा डालेंगे। चुनार ये वर्तमान के वाराणसी के बगल में मिर्जापुर डिस्ट्रिक्ट पड़ता है, वहां पे पड़ने वाला ये क्षेत्र है। और इसी चुनार का जब ये घेरा डाले रहते हैं तो इनका पहला बार जो सामना हुआ रहता है वो शेर खान से हुआ रहता है। शेर खान वही शेर शाह सूरी से उनका मुकाबला हुआ था। अब मुद्दे की बात बच्चों आपको ये समझना है कि शेर शाह सूरी जो रहते हैं ये अफगान शासक रहते हैं।
और बाबर ने जिसको पराजित किया था पानीपत के प्रथम युद्ध में, वो इब्राहिम लोदी भी जो रहते हैं वो अफगान शासक रहते हैं। और मुगल क्या रहते हैं? मुगल तुर्की मुसलमान रहते हैं। तो ये एक अदावत थी, ये एक लोगों का, मैं कहा था कि अफगानों को थोड़ा इन्फीरियरिटी रूप से मुस्लिम कम्युनिटी में देखा जाता था। तो इसके वजह से शेरशाह सूरी अफगान और हुमायूं तुर्की, ये एक जीलसनेस या एक रिवेंज की भावना बनी हुई थी। अब यहाँ से फिर ये आ, इनको पता चलता है कि बंगाल में कुछ अनस्टेबिलिटी है और इसके लिए आपको बंगाल में तुरंत आना जरूरी है। जैसे ही चुनार से बंगाल की तरफ ये निकलने का प्रयास करेंगे, बिहार के समीप आ, सासाराम का एरिया रहता है, वहां पे शेर खां इनको, शेर शाह सूरी इनको अफगान जो रहते हैं वो रोक लेते हैं। और रास्ता रोक करके एक इतना देखिए शेरशाह सूरी जो है माहिर खिलाड़ी थे राजनीति के क्षेत्र के या कूटनीति के क्षेत्र से, कि वो चाहते थे कि पहले अफगानों को एकजुट किया जाए तभी हुमायूं को हिंदुस्तान के शहंशाह के पद से हटाया जा सकता है। जैसे ही वो रास्ता रोकेंगे अब क्या होगा, अब हुमायूं इनसे उलझना नहीं चाहते थे क्योंकि बंगाल में जाना उनकी प्राथमिकता रहती है। लेकिन कुछ दिनों के घेरे के बाद हुमायूं जो है वो बंगाल की तरफ बिना इनसे उलझे जो है वो बंगाल की तरफ चले जाते हैं। बंगाल में जाते हैं, बंगाल की आबो हवा हुमायूं को अच्छी लगती है और ये छः महीने तक बंगाल में ही ठहर जाते हैं। अब छः महीने का समय आप राजधानी को छोड़ करके एक सुदूर क्षेत्र में हैं। उस जमाने में वो राजधानी ट्रेन और प्लेन नहीं चलती थी, घोड़ा ही जो था वो सबसे फास्टेस्ट मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन था। तो राजधानी से इतने ज़्यादा दूर हैं, भाइयों के अंदर जो है वो विद्रोह की भावना या दिल्ली को पाने की जो है एक ग्रेडीनेस जो रहती है, लालसा रहती है, वो आने लगती है। तो इनको संदेशा भेजा जाएगा कि अब बंगाल से निकलिए, नहीं तो दिल्ली भी हाथों से निकल जाएगा। छः महीने के बाद हुमायूं पुनः जो है अब अपने राजधानी की तरफ निकलेंगे और पुनः उसी जो चौसा नामक बिहार में सासाराम के पास में जो चौसा नामक जगह है, यहाँ पे एक बार पुनः इनको कौन घेर लेगा? शेर शाह सूरी इनको घेर लेंगे। अब जब हुमायूं यहाँ से बिना उलझे शेर शाह सूरी से बंगाल चले गए थे और इस छह महीने के बीच में शेर शाह सूरी ने बिहार और पूर्वी उत्तर प्रदेश के अफगानों को एकजुट कर लिया था और कहा था कि हुमायूं का उद्देश्य अफगानों का समूल नाश करना है। तो इस तरीके की बातों से पूरे अफगान यूनाइट हो गए रहते हैं। अब ये यूनिटी के जो इनकी एकता रहती है, शेर शाह सूरी को लगता है कि ये अपने राजधानी से दूर है, यहाँ पे इनको हराया जा सकता है। एक बार पुनः शेर शाह सूरी इनका रास्ता रोक लेंगे और रास्ता रोकने के बाद उनसे फिर वही कहेंगे कि जो नेगोशिएशंस की बातें रहेंगी।
तो शेर शाह सूरी हुमायूं से तब तक युद्ध नहीं चाहते थे, वो चाहते थे कि दोनों सेनाएँ आमने सामने रहें और समय था कि मानसून का समय रहता, वो वेट करते हैं कि बारिश हो जाए। जानबूझकर हुमायूं को लो एरिया में, लो लैंड के क्षेत्र में रोका गया था। अभी बिहार में बाढ़ की सिचुएशन से आप लोग को भी आइडिया लगा होगा। कोसी नदी बिहार में ही बहती है, जिसको बिहार का शोक कहा जाता है। तो चलिए, इनको एक निचले एरिया में रोका जाता है और वहाँ पे ये रहता है कि बारिश अगर हो जाएगा तो ये पूरा यहाँ पे पानी जमा हो जाएगा। अब कुछ दिनों के बाद जो है बारिश होता है, कर्मनाशा नदी वहाँ की एक लोकल नदी है। बारिश के बाद क्या होगा, मुगलों के सैनिक खेमे में पानी भर जाएगा। अब पानी भरने के साथ ही क्या होगा, याद कीजिए पानीपत का प्रथम युद्ध, बाबर की सबसे बड़ी ताकत क्या थी, उसका तोपों को सजाने का रूमी मेथड, या तोप जो है भारत में उसने एक नई तकनीकी नवोन्मेष लेकर के आए हुए थे। तो ये इनके तोप के जो गोले रहेंगे वो पानी में भींग करके आ, कह सकते हैं निष्क्रिय हो जाते हैं। और जैसे ही इनका तोपखाना जो है यूजलेस होगा, वैसे ही शेर शाह सूरी को लगेगा कि मुगलों की बढ़त जो है, तकनीकी बढ़त वो समाप्त हो गई है, अब इनके ऊपर अटैक किया जाए। सेना की जो पूरी वो एरिया रहता है वो पानी में है, एक उनके अंदर भगदड़ की स्थिति मची हुई है, तोपखाना जो है वो सारे गोले भींग चुके हैं। ऐसे में जो एक डिवेस्टेटिंग अटैक शेरशाह सूरी के द्वारा किया जाएगा, वो अटैक मुगलों पे भारी पड़ेगा। हुमायूं युद्ध का मैदान छोड़ करके भागेंगे और जा करके नदी में घोड़े सहित कूद जाएँगे। अब घोड़े सहित कूदते हैं, वही जो देखने से उनका एक जेस्चर रहेगा, वो शाही पोशाक रहेगी, एक भिस्ती रहेंगे, भिस्ती ने हुमायूं की जान बचाई और किसी तरीके से उनको दिल्ली पुनः पहुंचाया। दिल्ली पहुँचने के बाद हुमायूं उस भिस्ती को एक दिन का शहंशाह हिंदुस्तान घोषित करेंगे और शेर शाह सूरी को कहेंगे कि आपने धोखे से हमें जो है यहाँ चौसा के मैदान पे पराजित किया और इनको ललकारेंगे कि आइए आपसे अगला मुकाबला हमारा कहाँ पे होगा, कन्नौज में होगा। तो चौसा का युद्ध बच्चों जो हुआ था ये 1539 में हुआ था, पंद्रह में हुआ था। और कन्नौज का युद्ध जो होगा वो उसके एक साल के बाद होगा 1540 में, 1540 में। शेरशाह सूरी महत्वाकांक्षी शासक रहते हैं, आ, उन्होंने इस चुनौती को स्वीकार किया है और सारे अफगानों को यूनाइट करते हुए ये कन्नौज यूपी का एरिया पड़ेगा, कन्नौज के मैदान पर आएँगे। कन्नौज के मैदान पे पुनः आने के बाद हुमायूं का मुकद्दर उनके साथ नहीं रहेगा, या आप कह सकते हैं बारिश के साथ उनका अपना कोई एक नाता रहता है। यहाँ कन्नौज में भी बारिश होगा और बारिश होने के साथ ही इनके भाइयों की अपनी अंदरूनी जो एक मैटर ऑफ कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था। कुछ सेनापति युद्ध शुरू होने से पहले ही जा चुके थे, हुमायूं का साथ छोड़ के जा चुके थे। और एक बार पुनः कन्नौज के युद्ध में हुमायूं की क्या होगी? हुमायूं की पराजय होगी। अब इस पराजय से शेरशाह सूरी को वो सुनहरा अवसर मिलेगा कि अब यही एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, दिल्ली पे भी अपना कब्जा जमाया जाए। शेरशाह सूरी कन्नौज से इनका पीछा करते हुए दिल्ली आएँगे। इस मुश्किल घड़ी में हुमायूं को अब दिल्ली छोड़ करके जाना पड़ेगा। अब हुमायूं को जैसे 1540 में हारेंगे, अगला जो इनका ये 15 साल का समय काल रहेगा सिंस 1540 से लेकर के और ये 1555 तक, ये इनके संघर्ष का समय काल रहेगा। This time period was the matter of struggle for Humayun. संघर्ष का समय, और इसी संघर्ष के समय में हुमायूं दर दर की ठोकरें खाते हैं। ये कहा जाता है ना कि मुश्किल में अपने तो अपने होते हैं। हुमायूं ने सोचा था कि हमारे भाई इस मुश्किल घड़ी में हमारे अपने होंगे, भाइयों का सहयोग नहीं मिलेगा। कहाँ कहाँ दर दर की ठोकर नहीं खाते हैं। जाते हैं ईरान जाएँगे, ईरान के शासक से उनका नाम रहेगा शाह तहमा, तहमास्प, शाह तहमास्प रहेंगे। तो हर जगह से इनको शरण तो मिलता है लेकिन सैनिक सहायता नहीं मिलता है। और इसी संघर्ष के समय में 1541 ईस्वी में ये हिंदाल के आध्यात्मिक गुरु रहते हैं, उनकी बेटी से जो है ये शादी करेंगे। हमीदा बानू बेगम रहेंगी, हमीदा बानू बेगम से इनका विवाह होगा। और इस विवाह के एक साल के उपरांत बच्चों 1542 ईस्वी में किसका जन्म होगा? इन 1542 इसी संघर्ष के समय में अकबर का जन्म होगा। अकबर का जन्म होगा। कहाँ पे हुआ था ये क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में पूछा गया है। पंजाब में अमरकोट के राजा रहेंगे। अमरकोट के राजा वीर साल के यहाँ पे हुआ था। अमरकोट के राजा एक राजपूत शासक थे। आपने पहले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि बाबर ने राजपूतों के सिरों की मीनार खानवा के भी युद्ध में बन, लगवाया था और चंदेरी के भी युद्ध में लगाया था। तो यहाँ पे आ, इनको डाउट रहता है कि शायद वो रिवेंज की भावना इनके अंदर ना हो, लेकिन आ, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। अकबर का जन्म यहाँ पे होगा। चलिए अब हुमायूं दर की ठोकर खाते हैं और इस 15 साल के आ, समय काल में क्या होगा, शेर शाह सूरी की 1545 में मृत्यु हो जाएगी। उसके बाद उनके जो उत्तराधिकारी आएँगे वो योग्य शासक नहीं रहेंगे। अब हुमायूं की ये अपॉर्चुनिटी 1555 में मिलेगा। वो अपने सैनिक जो रहते हैं, सेना नायक रहते हैं, बैरम खान के सहयोग से, बैरम खान के सहयोग से सरहिंद के युद्ध में, in the battle of Sirhind का युद्ध जो 1555 ईस्वी में हुआ था, सरहिंद के युद्ध में किसको हराएँगे? स से सरहिंद, स से सिकंदर शाह सूर, सिकंदर शाह सूर को पराजित करेंगे। और इस प्रकार से पराजित करने के साथ हुमायूं पुनः जो है वो दिल्ली का सिंहासन पा जाएँगे, दिल्ली का सिंहासन प्राप्त करेंगे। तो चलिए, ज्यादा दिन तक इनको ये सिंहासन रास नहीं आएगा। लगभग छह से सात महीने हुए रहते हैं ये अपने दिल्ली में दीन पनाह इनका पुस्तकालय रहेगा और पुस्तकालय की सीढ़ियां उतरते समय, दीन पनाह में पुस्तकालय की सीढ़ियां उतरते समय ये इनका पैर फंसता है और गिर करके इनकी मृत्यु हो जाती है, गिरकर इनकी मृत्यु हो जाती है। तो एक बहुत ही फेमस इतिहासकार हैं, उनका नाम है लेन पूल। तो लेन पूल ने इनके बारे में कहा, लेन पूल ने इनके बारे में कहा कि हुमायूं जीवन भर लड़खड़ाते रहे और लड़खड़ाते हुए ही उनकी मृत्यु हो गई। तो चलिए, हुमायूं की मृत्यु के बाद अब अकबर जो है वो आ, अगले उत्तराधिकारी बनेंगे। तो अगले वीडियो में हम लोग एक चौदह वर्ष के बालक अकबर के बारे में बातचीत किया जाएगा। चलिए बच्चों, आप लोग को एक जरूरी सूचना देनी है। हम लोगों का आईएएस और पीसीएस का बैच स्टार्ट होने वाला है। आप सारे जो बच्चे इसके लिए इंटरेस्टेड हैं वो इनरोल कर सकते हैं। ऑलरेडी हम लोग का ऑप्शनल का बैच रनिंग चल रहा है, एनसीईआरटी की बैच काफ़ी इंटरेस्टिंग तरीके से चल रही है। तो जो भी बच्चों को इस क्लास से जुड़ना चाहते हैं, काफ़ी इंटरेस्टिंग वे में हम लोग चल रहे हैं, वो आप सारे लोगों को मैं आमंत्रित करता हूँ। Wish you all the best, thank you.